हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? पर फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PROFIT STUDY में। तो आज हम रेलवे की तरफ से एक सरकारी भर्ती लेके आए हैं जो आपका रिलीज़ किया गया है Railway Recruitment से Central Railway की तरफ से। जब आप इसका ऑफिशियल साइट पे जाओगे, जिसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, वहाँ से सारे डिटेल आप देख सकते हो, कैसे अप्लाई करना है वो हम बताएंगे आज की इस वीडियो में। और सबसे पहले ये जो आपका नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है, कहाँ से किया गया है, कौन से पोस्ट पर भर्ती निकाला गया और फाइनली कौन-कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि PROFIT STUDY पे जितने भी वीडियो आते हैं सारे रेलवे से रिलेटेड रहते हैं और खासकर आईटीआई से तो रिलेटेड हंड्रेड परसेंट रहते ही हैं। तो चलिए आज जो हम बात करने वाले भर्ती के ऊपर वो आपका Central Railway का यहाँ पे बात करेंगे। तो दो भर्ती निकाला गया है, दोनों भर्ती हम सेम वीडियो पे कवर करेंगे, अलग-अलग वीडियो इसके लिए आपको नहीं मिलेगी, एक ही वीडियो में दोनों भर्ती के बारे में बात करेंगे। तो पहला भर्ती जो हमारा आता है वो आपका कल्चरल कोटा के तहत आता है, ठीक है। और अगर दूसरी भर्ती की हम बात करें तो स्क्रॉल करके आप नीचे बढ़ोगे तो यहाँ पे देखिए आपका online recruitment against open advertisement sports quota for the year of twenty two and twenty three. अगर पहला भर्ती का बात करें तो कल्चरल कोटा और दूसरा भर्ती का बात करें तो यहाँ पे sports कोटा के तहत भर्ती निकाला गया है। तो जो लोग भी इसके लिए एलिजिबल होंगे इजीली अप्लाई कर सकते हैं और इसमें फाइनल आपका बहुत आसानी से सिलेक्शन हो जाता है, कोई कंपटीशन वगैरह नहीं देखने को मिलता है। सबसे ज़्यादा जो आपका अम, कैंडिडेट का डाउट होगा कि सर जो sports कोटा में है कौन-कौन से लेवल का सर्टिफिकेट अगर होने पे हम इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, तो टेंशन मत लीजिए, बने रहिए हमारे साथ, फुल डिटेल के साथ हम आपको वीडियो प्रोवाइड करेंगे। देखिए हम यहाँ पे कल्चरल और sports कोटा में से सिर्फ हम sports कोटा का नोटिफिकेशन पे डिटेल से बात कर लेते हैं, बाकी एक जो बचेगा कल्चरल कोटा का नोटिफिकेशन वो डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे, वहाँ से डाउनलोड करके वो आप सभी खुद देख लीजिएगा। तो चलिए हम सीधे चलते हैं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर, जो आप यहाँ से भी यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ click here to view download notification in English और हिंदी, दोनों तरह का लैंग्वेज का यहाँ पे प्रयोग किया गया, चाहे आप हिंदी से भी पढ़ सकते हैं इंग्लिश से भी पढ़ सकते हैं। तो फाइनली हम नोटिफिकेशन पे विजिट करते हैं, उससे पहले जो लोग भी चैनल पे फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन करिए ताकि हर एक वीडियो को भर्ती की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आ गए इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे, government of India ministry of railway railway recruitment cell central railway. अगर इसमें बात करेंगे तो छब्बीस ग्यारह के डेट में नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है। जो आप अगर आपका बात करेंगे तो टोटल यहाँ पे इक्कीस वैकेंसी निकाला गया है sports कोटा के तहत दो हज़ार बाईस तेईस के सेशन में। अगर यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स का बात करते हैं तो अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार बाईस के डेट से आपका ऑनलाइन आवेदन होना शुरू हो जाएगा, मतलब कल का डेट से आपका फाइनली जो लिंक को एक्टिव कर दिया जाएगा सभी के लिए, जो लोग भी इसके लिए एलिजिबल होंगे यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे जो लेवल है कौन कौन से लेवल के तहत निकाला गया है, तो लेवल फाइव और फोर यहाँ पे सेवन सी पी सी के तहत आपको यहाँ पे दिया जाएगा, जिसमें बॉक्सिंग, हॉकी और पावर लिफ्टिंग यहाँ पे दिया गया है। अगर नंबर ऑफ पोस्ट का बात करें तो टोटल तीन वैकेंसी है, तीनों कैटेगरी से एक एक पोस्ट आपका रिलीज किया गया है, जिसमें मैन वोमेन कौन अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे बताया गया है कि तो ये तीनों वैकेंसी आपका मेन पर्सन के लिए है, ठीक है। इवेंट पोजीशन में आप देख सकते हो कि सारा कुछ यहाँ पे लिखा गया, कौन सा सर्टिफिकेट आपको चाहिए हम वीडियो के आगे देखेंगे। लेवल थ्री और टू का बात करें तो इसमें भी आपका सेवन सीपीसी के तहत अगर आप यहाँ पे टोटल अगर बात करें तो देखिए यहाँ पे एथलेटिक्स और बास्केटबॉल, क्रिकेट भी है, साइकिलिंग भी है, कबड्डी है, खो खो है। तो इतने सारा गे इतने सारे गेम्स अगर आप पार्टिसिपेट किए हो और आपके पास कोई भी स्टेट का नेशनल का सर्टिफिकेट है तो आप इसके लिए एलिजिबल होगे। पावर लिफ्टिंग का और किसमें मैन को अप्लाई करना है, किसमें वोमेन को अप्लाई करना है, वो भी आपको यहाँ पे दिया गया। सारे खेल में आपको एक एक पोस्ट रिलीज़ किया गया, तो आप देख सकते हो अगर क्रिकेट से बात करें, बास्केटबॉल से बात करें, साइकिलिंग, कबड्डी, आप जिससे भी आप क्वालिफाई किए होंगे अपने अनुसार आपको देख लेना। तो टोटल यहाँ पे सोलह तरह का खेल आपको देखने को मिलेगा। टेबल टेनिस वगैरह भी, वॉलीबॉल है, उसके बाद तरह इतने तरह इतने तरह के खेल आपको अट्ठारह वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा। मतलब अट्ठारह इसमें है प्लस तीन आपका उधर वैकेंसी, मतलब टोटल इक्कीस वैकेंसी रिलीज़ किया गया। अब सबसे पहले इससे पहले हम आपको दिखा देते हैं कि क्वालिफिकेशन क्या है। क्वालिफिकेशन के बाद ही हम एज के बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिए क्वालिफिकेशन में आपको जो बोला गया कि minimum graduation in any faculty from a recognise university, कम से कम अगर ग्रेजुए ग्रेजुएशन है तो आप लेवल फोर और फाइव के लिए अप्लाई कर सकते हो, और अगर लेवल थ्री और टू के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो तो यहाँ पे आपका पास्ट ट्वेल्थ होना चाहिए प्लस टू सिस्टम और इट्स इक्विवेलेंट, मतलब सिंपल अगर आप ट्वेल्थ पास हो तो भी आप इसके लिए एलिजिबल होगे। और यहाँ पे अगर आप टेंथ के साथ अप्रेंटिसशिप किए हो कहीं से भी रेलवे से, अगर टेंथ के पास आपने नेशनल अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, और नहीं तो टेंथ के पास अगर आपने आईटीआई कर रखा है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात बताया गया कि डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग को यहाँ पे कोई भी कंसीडर नहीं किया जाएगा, डिप्लोमा वाले यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि बहुत सारा का डाउट रहता है, इसलिए मैंने डाउट आपका पहले ही क्लियर कर दिया। एज के बारे में बात करते हैं तो मिनिमम आपका अट्ठारह, मैक्सिमम आपका पच्चीस साल तक अप्लाई कर सकते हैं। और एज लिमिट जो आपका एस टी एस सी पाँच साल, ओ बी सी तीन साल, पी डब्ल्यू डी को दस साल का, वही यहाँ पे भी सेम आपका क्राइटेरिया को फॉलो किया गया है। तो चलिए अब सबसे इंपॉर्टेंट जो आता है कि क्वालिफिकेशन तो आप लोगों ने देख लिया, अब sports अचीवमेंट का क्या यहाँ पे एलिजिबिलिटी नॉर्म्स रखा गया है वो देख लीजिए। लेवल फाइव और फोर के लिए देखेंगे तो यहाँ पे आपको बोला गया कि country in Olympic games senior category से अगर आप अप्लाई किए तो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद at least third position in world cup, अगर आप वर्ल्ड कप खेले हैं अगर उसमें थर्ड पोजीशन है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, नहीं तो at least third position in championship junior या फिर सीनियर उसमें भी आपको कर सकते हैं। मतलब वर्ल्ड या फिर एशिया में जो भी आप गेम में पार्टिसिपेट किए हैं वहाँ पे भी कर सकते हैं। यूथ चैंपियनशिप में अगर आप पार्टिसिपेट किए हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। कॉमनवेल्थ गेम में अगर किए हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे ट्रॉफी, चैंपियनशिप ट्रॉफी में थर्ड पोजीशन, मतलब अगर थर्ड पोजीशन में आप आए हैं तो सिंपल से आप फॉर्म आप, आप उसके लिए एलिजिबल होंगे भर्ती के अकॉर्डिंग। अगर वहीं पे हम बात करते हैं लेवल थर्ड और सेकंड के लिए, तो इसमें आपको देखने को मिलेगा कि इसमें भी सेम आपका वर्ल्ड कप के लिए मांगा गया है और आपका World cup championship, Asian game, उसके बाद आपका कॉमनवेल्थ गेम, यूथ ओलंपिक, उसके बाद आपका डेविस कप, देन आपका देखेंगे तो championship trophy, third position in Commonwealth game, Asian common Asian championship और south South Asia federation games और यू एस आई सी। तो इन तमाम तरह का आपको जो भी गेम है उसमें अगर आप पार्टिसिपेट किए हो और आप थर्ड पोजीशन तक भी आए हो तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। सीधा सीधा इसका फॉर्म अप्लाई करके और सिलेक्शन आराम से आप यहाँ पे ले सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे और एक बोला गया है कि फेडरेशन कप चैंपियनशिप अगर आप खेले हो तो उसमें आपको फर्स्ट पोजीशन चाहिए, फर्स्ट रैंक चाहिए तो ही आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। एथलेटिक्स में देखिए आपको बताया गया है कि कितना से कितना तक आपको क्या यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो medal winning performance in national inter state senior athletics championship may also be considered for requirement against the post of grade pay उन्नीस सौ आपका लेवल टू के तहत, जिसमें आपका ग्रेड पे रहेगा पाँच हज़ार दो सौ से बीस हज़ार दो सौ तक, ठीक है। और क्रिकेट वोमेन में तो ये सारा कुछ आपको पढ़ लेना है एक एक करके, अगर सारा कुछ दे, देखते जाएंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो सकता है। यहाँ पे अगर बात करेंगे चैंपियनशिप में देखिए कौन कौन सा आएगा, तो all India inter state and plate championship, उसके बाद all India inter state championship, all India inter zonal championship. तो इसमें फाइनली जो भी आप पोजीशन पे आए हो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको बताया गया है। उसके बाद अगर नेक्स्ट बात करेंगे तो बास्केटबॉल, बॉक्सिंग, क्रिकेट, तो यहाँ से करके आप सारा देख सकते हो क्योंकि यहाँ बहुत ही डिटेल के साथ बताया गया। टोटल अठारह पेज का जो पीडीएफ है वो निकाला गया है Central Railway की तरफ से। अगर बात करेंगे कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या है तो देखिए all eligible candidate will be called for trial and after trial only the F I T candidate scoring twenty five और मोर आउट ऑफ फोर्टी, मतलब चालीस में से आपको पच्चीस से ज़्यादा लाना होगा या फिर पच्चीस भी लाओगे तो चल जाएगा। उसके बाद आपको क्या बोला गया कि shall be assessed for next stage for recruitment. Candidate declared not F I T by the trial committee with not be assessed further by the recruitment committee. अगर कमेटी के द्वारा आप फिट नहीं पाए गए तो नेक्स्ट प्रोसेस में आपको यहाँ पे पार्टिसिपेट नहीं करने दिया जाएगा। एग्जामिनेशन फीस की बात करें तो वही सेम है, रूल है आपका। अगर आप अनरिजर्व और ओबीसी से अप्लाई करोगे तो आपको पाँच सौ रुपये देना पड़ेगा, जो आपका एग्जाम के बाद आपको चार सौ रुपये बैंक में वापस कर दिए जाएंगे। एस टी एस सी से हैं तो आपको टू फिफ्टी पे करना है और एग्जाम के बाद जो भी डिडक्ट होकर वो आपको बैंक में वापस मिल जाएगा। तो ये सारा इन्फॉर्मेशन था, आपको देख लेना। ऑनलाइन एप्लीकेशन का जो लिंक मैं फिर से बता देता हूँ, अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार बाईस के डेट से इसका ऑनलाइन जो आवेदन है वो स्टार्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। कौन कौन से लोग एलिजिबल थे मैंने पहले बता दिया कि जो अगर ट्वेल्थ पास है वो, उसके बाद आपका ग्रेजुएट वाले, देन अगर आप टेंथ के बाद एनएससी का सर्टिफिकेट है, नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट, या फिर टेंथ के बाद आपने अगर आईटीआई किया तो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, बशर्ते आपके पास जो sports कोटा का सर्टिफिकेट होना चाहिए। क्या क्या उसमें लेवल होना चाहिए ऑलरेडी मैंने सारा मेंशन कर दिया। अब चलिए एक बार कल्चरल कोटा का बता देते हैं थोड़ा सा शॉर्ट में, ताकि उसका भी एक्सप्लेनेशन आपके पास, उसका भी इंफॉर्मेशन आपके पास हो जाए। है government of India, ministry of railway, railway recruitment cell, central railway, दोनों Central Railway की तरफ से रिलीज किया गया और दोनों का जो डेट है वो सेम आपको देखने को मिलेगा।
पर यहाँ पे सिर्फ अंतर देखने को मिलेगा कि वो sports एंड sports कोटा का था, यहाँ पे आपको central against cultural quota in central railway for the year of 22 and 23। इसमें अगर बात करें तो इसमें सिर्फ आपका दो वैकेंसी रिलीज़ किया गया है। लेवल टू के तहत इसमें सिर्फ आपका टू पोस्ट रिलीज़ किया गया है। कौन कौन सा है वो देख लीजिए, आपको यहाँ पे सीधा सिंपल देखने को मिलेगा कि हिंदुस्तानी लाइटिंग वोकल जो आपका मेल पर्सन है उसमें एक पोस्ट आपका रिलीज़ किया गया और दूसरा one post of the either of Hindustani instrument player जिसमें आपका सितार है, सरोद और आपका सरंगी, ये सारा में है, या फिर वेस्टर्न इंस्ट्रूमेंट प्लेयर, इसमें अगर आप जैसे गिटार के उसके बाद आप बात करें तो कीबोर्ड एनालिटिक्स, तो इसमें आपका एक पोस्ट रिलीज़ किया गया है। अगर क्वालिफिकेशन का बात करें तो सेम आपका क्वालिफिकेशन देखा गया है। जो आपका sports में क्या है कि sports का सर्टिफिकेट चाहिए, पर आपका कल्चरल में क्या है कि इसमें आपको जो भी जो ट्रेड अलाउड किया गया है दो वैकेंसी, उसके रिगार्डिंग आपको सर्टिफिकेट चाहिए। बाकी अगर यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का बात करें तो देखिए ट्वेल्थ पास वाले लोग अप्लाई कर सकते हैं, मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। और अगर यहाँ पे बात करें तो टेंथ, अगर टेंथ पास प्लस एनएससी का सर्टिफिकेट है तो आप अप्लाई कर सकते हो, नहीं तो 10th+ITI है, एनसीवीटी एससीवीटी से तो अप्लाई कर सकते हो, डिप्लोमा वाले कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो सारा सेम प्रोसीजर है, तो एक बार अपने से रीड कर लीजिएगा आप सभी। और आपको कल्चरल के तहत यहाँ पे आपको सर्टिफिकेट प्रस्तुत करना होगा और अपना साथ में डीवी के टाइम में आपको लेकर भी जाना होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो चलिए, तो आई होप सारा इन्फॉर्मेशन आप सभी को हो गया होगा कि Central Railway का अगर पहला वैकेंसी का बात करें तो 21 पोस्ट पे, दूसरा वैकेंसी का बात करें तो दो पोस्ट पे निकाला गया है, कल्चरल कोटा और sports कोटा के तहत। फिर भी अगर कोई जानकारी छूट गया होगा तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर दीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहे। मिलेगा आपसे नई भर्ती नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।